तो चलिए आज हम देखने वाले हैं जो इंडिक साथा कंट्रोलर है तो बैक मतलब रिवर्स कैसे काम करता है तो उसके बारे में कुछ हम लोग को मैं पूरा डीटेल प्रेमर बता देता हुआ तो अच्छे में काम कैसे करता है तो यह हमारा सीप्यू आइसे मांगे चलिए और जो रिवर्स या बैक का जो कनेक्शन है वो डायरेक्ट रहता है एकड़म आइसी से जुआ तो अभी देखिए इसके दो पीन निकलता है रिवर्स के लिए यह एक्ट्री रिवर्स नहीं एक रिवर्स होता है और एक ब्रेक स् समाजिएगा तो यह वाला जो कालेक्शन है जो नेगेटिव में हमारा दो टाइक में बैक आता है एक पॉजिटिव एक नेगेटिव बैक होता है और सीधा एक एक सो दो रिजिस्टर्स है हो के एक डायट से यह टैक छोटा है जो डीसी बोलके दिखा हुआ आता है जब इसके उपर नेगेटिव आएगा अब हमारा यह रिवर्स में आ जाएगा जब यह नेगेटिव छोड़ेगा उस टाइम यह फॉन्ट में चलेगा तो यह तो एक पार्ट हो गया हमारा यह नेगेटिव बैक अब इसके लिए एक साकीट रहता है जो मैंने देखर रखाया आप लोगे को पास है तो इसको भी मैं बना देता हूं और यह एक ट्रेंडेस्टर के थू चलता है यहांसे निकले हैं एक तो हमारा बेक आफो यह तो एक नेगतिक दीन ब्रेक रहे झाप पोलिक हुआ निदीन डीन होगा एक पोजिटिव ड्रेक सुशीचSIय कeking को इसको बनाने के लिए दखिए पहरे टैट Зна कर रहता है अधो देखें में आपको मीता हुद्य रहा detec कि यह जब पॉजिटिव के ऊपर आएगा तब यह रिवर्स में काम कैसे करता है यह इसका इंपुट हो गया तब यह हमारा रिवर्स का वजार है जो बाहर निकला हुआ रहता है ज्लां है यह बैस सरस्ट से जुड़ा है और यह नेकलिप रहता है रविटध ऑघलेज्यम फूर ही हमारेडश का वैन। होलह मतलब यह टाफ मांन सकते हैं से लिवर रहता है यह इसका आप पाल्ग्लेश और है यह यह सीधा आता है एक रेजिस्टेंस के थू यह भी 102 रहता है 102 इसको बाद में जोड़ेंगे अभी नहीं जोड़ना है इसको चाहिए अभी आप लोग सब जानते हैं कि जो इन पेन बड़ा टेंजिस्टर रहता है अमारा इसको चलने के लिए करेक्टर में इसको कितना मतब प इस एक सो तीन रेजिस्टेंस से जुड़ा है मतलब पेन के इसका सप्राइब इसको मिल गया है इसको जो काम तरने के लिए दिया है यह अभी करने के लिए रेडी है अभी सिर्फ इसको इससे जोड़ना है तो यहां से एक टैग हमारा निकल गया पॉजिटिव के लिए जो पॉजिटिव में यह रिवर्स होगा व्याक होगा अब यह ब्रेक स्विच हमारा बाकी है तो ब्रेक स्विच के लिए फिर से इधार एक टायर आपको मिलेगा अब इसमें नहीं आएगा यह टायरेक्ट आएगा इसके उपर हम लोग यह लेगेटिव लाएंगे ना तो यह ब्रेक स्विच हो जाएगा मतलब इसको नेगेटिक देने से फ्वर्टल कम नहीं पाएगा ब्रेक से वह होता है मतलब यह नेगेटिक से जुड़ेगा और यह थ्वर्टल कम तरना छोड़ देगा और यहां से एक स्विप एक सो दो रेजिस्टेंस रहता है यह जुड़ा है अभी देखिए दो टैग हो गया एक दो लेकिन वायर एक ही है यह यह ट्रेंजिस्टर का सप्लाई हो गया है एग दम छोटा सर्कित है अभी कुछ खुछ टाइम क्या होता है और यह प्रिवार्स होता है जो ब्रेंटिक बारा वैक होता है ना है मतीफ यह कंट्रूलर राता है कि यह यह नॉर्मली पॉजिटिक में बैक आता है कि पुछ कुछ का पूलार है उसमें देखे रहा है तो यह वाला जो खनक सका है ना यह से बहाई उसके अंदर अब दिक्कत का होता है जाक ब्लीवार्स नहीं छोड़ता किसी किसी का प्रोब्लम आता है और वह वाला क्यों एस्टी कंट्रूलार होता है जिसमें वह रिवर्स नहीं छोड़ता तो यहां से एक इस तर्फिटर रहता है यह स्वाट होता है तब यह रिवर्स नहीं छोड़ता है प्रहले तो आपको कंफर्म होना है वह गारी रिवर्स में है या फॉंट पे हैं उसका आउट्टूट वोल्टेज चेक किजिए आपको दीजिए जो गारी रिवर्स में चल रहा है तो एक दम छोड़ देगा और यह नेगटिफ में आता है जो डीची आपका है ना कि अधिए पूस्ते बढ़ने एक दूसको जाना दो है एक दूस्त शोजा सकी दिसीटे पार वोल्ट होई पर साथ नेगटिफ बैट नेगटिफ पास्वी और एक बात मैं बताना चाहता हूं इसका बहुत बढ़ा गलती है सब लोग समझते हैं कि यह बारा वोल्ट में जो पॉज़िफ होता है यह बारा वोल्ट में ब्याक होता है यह नहीं है इसको पॉज़िटिफ आप दे दिजिए यह फॉट्टी एक डारेक दे दिजिए यह रिवर्स करनेगा पॉज़िफ पॉज़िटिफ चाहिए और इसका जो रेजिस्टेंस लगा हुआ है यह 27 के से 30 के तक रहता है यह बारा यह बेस में जो एस एच करके आता है टेंड और यह से राता है और अब यह तीनों में एक सेंज होता है कि अगर नॉर्मल नेगेटिफ में बैक रहेगा तो बीसे में काम करेगा वह अगर क्योज़िए है तो उस टाइम कि एस एच में वह पॉज़िटिफ में रिवर्स होगा और यह तब जो बीजी रहे यह ब्रेक सुझ बन जाएगा नेगेटिफ में और यह वाला जो टाइगा यह पॉज़िटिफ में ब्रेक सुझ रहेगा शहला धाया यह जो इसकी वेज़िफी मूल रहेे वह तुम रहे धो जो कि करता है कि अधित तो देखिए यह वाला जो कंट्रोलर है ना इसमें नेगेटिव पॉजिटिव दोनों में ही रिवर्स है इसमें दोनों में ही रिवर्स है चलिए मैं आप लोगों को इधर दिखा देता हूं तो देखिए इधर यह डबल एईज है किसी किसी में एसे ही चाता है यह हो गया हमारा पॉजिटिव में बैक और इधर एक टैग आता है डी एसपी इधर आ जाएए यह हो गया हमारा नेगेटिव में बैक इसमें दोनों फिचर ची मिलता है नेगेटिव पॉजिटिव दोनों ही इधर देखिए यह डी एसपी बतलब यह वाला कंट्रोलर रिवर्स नहीं छोड़ता सबसे बड़ा प्रब्लम ही आता है इसमें आप रिवर्स को नहीं छोड़ पा रहे है छुड़ा पा रहे हो तो यह वाला जो क्यापासिटर है ना यह इसको आपको श्रीफ रिमूब करना है इसको रिमूब कर दिए आपका कारी रिवर्स छोड़ देगा और यह नेगेटिव से सब्सक्राइब और यह नेगेटिव बैक और यह हमारा हो गया पॉजिटिव बड़ा यह डबल इस तो सब्सक्राइब करके जो आइसे आता है पर टेट पिल्गा उसमें यह नेगेटिव बैक आता है यह लौट गील में तो कुछ-कुछ भाई मुझे मैसेज करते हैं उनके लिए ही है यह वीडियो तो आप थोड़ा इसको चेक कीजिए यह खड़ा होता है वह जब यह खड़ा तो देखिए यह है DC इस यह जो डाइड है यहां से एक रेजिस्टेंस यहां बैठा है मैं आपको दिखाऊंगा नहीं आपको ट्रेस करना है और 102 है यह खड़ाव होके बैठा है कौन सबला है मैं आपको नहीं दिखा सकता आप लोगों को ट्राइब करना है नहीं तो सब मैं यूट्यूब में बता दूगा तो यह लगका लोग मुझे छोड़ेगा नहीं मैं यहां आकर बैटा हूं पैसा देके आप सब कुछ बता दे रहे हूं तो आप लोगों तो आशा करता हूँ आप लोगों को पता चल जा अभी किसी में से कोई कालेक्शन कटा हुआ है और जो पहला वाला जो कंट्रूलर में दिखाया उसका वो खराब रहता है उसको हटा द क्यानल को तो लाइक कोमेंट शेयर कर दीजेगा तम आपका इन तो जबू किजेगा तो चलिए नेक्स वीडियो ने तब कर फिरें दागत बहाएं